Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग अपना नया chapter community pharmacy and management में, यानी कि चैप्टर नंबर थर्ड, जहां पे हम लोग पढ़ने वाले हैं prescription and prescription handling. Very important, very important, very important. क्यों इतना इंपॉर्टेंट है ये बेटा? एग्जाम के पर्पज से ही नहीं, क्योंकि आपको जब जॉब मिलेगी तो यहां पर जो घटनाएं घटेंगी उससे लेकर के आपसे इंटरव्यू में इवन क्वेश्चन तक पूछे जा सकते हैं कि बताइए आप prescription जब मिलेगा तो उसको आप हैंडल कैसे करेंगे। आप एक्चुअली आपके हाथ में एक पर्चा आ गया दवाई का, अब आप उसमें एग्जैक्टली क्या प्रोसेस अपनाएंगे, एग्जैक्टली क्या प्रोसेस अपनाएंगे, है ना। आप कहते हो सर पर्चा देखा, दवाई दे दी, दे, दवाई निकाली और दे दी, गलत, इंटरव्यू में भी फेल हो जाएंगे। ठीक है, एक लेंदी प्रोसेस होती है, ठीक है ना, पूरी स्टेप फॉलो करने होते हैं। तो कुछ चीजें हैं जो यहाँ पर आप लोग जानते हैं और कुछ चीजें ऐसी होंगी जो आप लोग नहीं जानते होंगे। वैसे जो लोग ऑलरेडी हैं इस फील्ड में उनको पता होगा। तो बस यही है prescription and prescription handling chapter number third, कि आपके हाथ में डॉक्टर का लिखा हुआ पर्चा आ गया है, अब आगे आप क्या करना चाहिए या क्या करना पड़ेगा, ठीक है ना। बात क्लियर हो गई। तो कुछ नहीं है, community pharmacy पता ही है, मेडिकल स्टोर पर्चा आ गया, भैया बताओ आप क्या करना है। तो पर्चा देख के दवाई देना एक अलग बात होगी, लेकिन थियोरेटिकल समझना और पूरा रिकॉर्ड मेंटेन करना, समझते हैं बात को। आप देखो क्या क्या घटनाएं घटती हैं, ठीक है। तो आओ देखते हैं, इसमें मजा आएगा पढ़ने में, ठीक है, इसलिए बहुत आराम से समझना इसको। कह रहा है definition of prescription is a written order. यह एक रिटन ऑर्डर होता है, लिखा हुआ होता है, फ्रॉम रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग आरएमपी भी कहते हैं, है ना, और अ फिजिशियन, या कोई फिजिशियन है, टू अ फार्मासिस्ट। एक रिटर्न ऑर्डर जो कि आरएमपी के द्वारा लिखा गया है किसी फार्मासिस्ट के लिए, टू कंपाउंड। अब भैया कंपाउंड और डिस्पेंस तो समझते हो ना बेटा आप लोग, अब कंपाउंडिंग, डिस्पेंसिंग, गुड। तो आपको क्या करना है, किस लिए आया है पर्चा, कि आप कंपाउंड करें और डिस्पेंस करें specific medication for the patient. Specific मतलब जो उस पर्चे पे लिखी हुई है। तो अब आप कुछ लोग कहेंगे सर ये कौन सा बड़ा काम है, आओ देखते हैं, इसके अंदर बहुत बड़ी बड़ी चीजें हैं, ठीक है। मतलब काम तुम लोग सारे करते हो, लेकिन तुम्हें ये नहीं पता कि अच्छा थ्योरी में भी लिखना है ये सब चीजें। यस, आओ समझते हैं। तो एक छोटी सी बात, एक prescription के अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं डिटेल के हिसाब से अगर हम बात करें तो एक पेशेंट की डिटेल होती है, directions for the pharmacist, pharmacist के लिए निर्देश होते हैं to prepare and dispense the medicament, कि कितनी दवाई देनी है, कैसी देनी है, वो सब सारे निर्देश रहते हैं। डायरेक्शन मतलब, डायरेक्शन मतलब निर्देश रहेंगे फार्मासिस्ट के लिए। और direction for the patient regarding administration of the drug, और पेशेंट के लिए भी निर्देश रहते हैं कि आपको ये दवाइयां कैसे लेनी है, तीन चीजें prescription के अंदर होती हैं। prescription के पार्ट्स की बात करें तो बेटा इसको तोड़ने को बहुत सारे पार्ट्स में तोड़ सकते हैं। जैसे मोटा मोटा अगर हम बात करें, एक डेट अलग से इंपॉर्टेंट है कि इस डेट में लिखा गया। फिर कुछ लोग नेम को अलग, एज को अलग, सेक्स को अलग, एड्रेस ऑफ पेशेंट अलग कर देते हैं, बट हम एक ही पार्ट में करते हैं क्योंकि ये सारा का सारा किसके लिए है, पेशेंट के लिए है, ठीक है। ये सारा पॉइंट, सेकंड पॉइंट पेशेंट की इंफॉर्मेशन होती है। Then superscription, inscription, subscription, signatura. Signatura is not signature, signatura is not signature, ठीक है ना। रिन्यूअल इंस्ट्रक्शन और सिग्नेचर। अब ये लास्ट में आ गया डॉक्टर की इंफॉर्मेशन, उसका सिग्नेचर, एड्रेस, रजिस्ट्रेशन नंबर, ये सारी चीजें डॉक्टर की इंफॉर्मेशन हो गई, ठीक है। अब पार्ट्स ऑफ prescription की बात करें बेटा, देखो पर्चा इस टाइप से तुम लोगों ने देखा होगा, पर्चा इस टाइप से तुम लोगों ने देखा होगा। तो डेट रहती है, पेशेंट की डिटेल आ गई, नेम, एज, वेट, आरएक्स लिखा हुआ रहता है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, सुपरस्क्रिप्शन कहते हैं। फिर क्या रहेगा, फिर रहता है इनस्क्रिप्शन, कौन सी दवा और कितने एमजी की, कौन सी दवा कितने एमजी की, फिर कितने पत्ते देने हैं, टेन, दस दे दो, ठीक है, ये सबस्क्रिप्शन में आ गया। सिग्नेचुरा बीआईडी कितने टाइम पे कितने दिनों तक खानी है, ये सब बातें सिग्नेचुरा में रहती हैं। और फिर क्या आ जाता है हमारे पास, सिग्नेचर आ जाएगा और रजिस्ट्रेशन नंबर, सील वगैरह, ये सब चीजें आ जाती हैं, ठीक है। तो यही तो रहता है पर्चा, ठीक है ना। आगे आते हैं अब, अब बारी बारी से इसको लिखना भी पड़ेगा हमें, तो समझते हैं। तो सबसे पहले डेट, क्यों इंपॉर्टेंस है डेट की? डेट की क्या पता चलता है, ऑब्वियसली बात है कब पेशेंट ने दिखाया था, कितने दिन हो गए दवाई खाते हुए, ये सब चीजें डेट से पता चलती हैं। Every prescription must bear a date, her prescription में डेट होनी चाहिए on which the particular medicine are prescribed, ठीक है ना, जिस डेट पे जो मेडिसिन लिखी गई है। तो इसलिए जब भी देखना आप दोबारा पर्चा लेके जाते हैं और नीचे जगह होती है, मान लो नॉर्मल तुम लोग देखते हो यहाँ पे लिख दिया मेडिसिन, यहाँ अगर जगह तो वापस से डेट पड़ती है यहाँ पर, और फिर यहाँ पे prescription वापस लिखा था कि इस डेट से फिर रिपीट किया गया है कि क्या किया गया है। तो डेट जरूरी होता है, डेट से आइडिया लगता है कि दवा खाते हुए कितना समय हो गया। This helps the pharmacist to keep day to day patients record in chronologic order. Chronologic मतलब क्रम से, तो किस डेट पे क्या-क्या दवाइयां दी गई हैं, कौन-कौन सी दवाइयां खाई हैं, तो उससे फार्मासिस्ट को हेल्प मिलती है एक क्रोनोलॉजिक ऑर्डर कि कित-, कौन सी दवाई कितना समय हो गया खाते हुए, which helps the pharmacist और physician to refer the old case in future, ठीक है ना। इससे क्या होता है, वो रेफर कर सकते हैं कि अच्छा ये एक पेशेंट था, इसको इस तरह से दवाइयां दी गई थी, तो भविष्य में कोई पेशेंट आएगा या उसके लिए भी हम लोग इसका यूज कर सकते हैं। To avoid misuse of narcotic, ठीक है ना, यानी कि कोई दवा दी जा रही है, मान लो कोई नारकोटिक दी गई है और नारकोटिक को देते हुए काफी समय हो गया, काफी समय मतलब लास्ट किस डेट में दी गई थी वो डेट अगर लिखी रहेगी तो हमको पता रहेगा कि नारकोटिक कितने समय से दी जा रही है, तो इससे इसका मिसयूज बचा लेंगे। अदर हैबिट फॉर्मिंग ड्रग, जो अ-, जिन ड्रग्स के, अ, ड्रग से हैबिट फॉर्म हो सकती है कि वो दवा खाने ही पड़ेगी आगे जाकर के, तो उन दवाइयों के बारे में नॉलेज मिलती रहती है कि अच्छा ये दवाइयां इस तारीख से दी जा रही है पेशेंट को, तो अब नहीं देनी है या बंद करनी है।
By the patient a number of times of for dispensing, ठीक है ना। तो यहाँ पे सारी चीजें डेट से हमें ये सारी इंफॉर्मेशन मिलती है, पता था ना ये सारी चीजें। एकदम से अचानक कोई पूछ लेगा कि बताओ prescription में डेट क्यों होती है, तो नहीं बता पाओगे एकदम से, है ना। तो अब याद रखना डेट क्यों होती है, मेनली डेट इसीलिए होती है, नारकोटिक्स दवाइयां कब कैसे दी गई हैं और नॉर्मल दवाइयां भी कब कब दी गई हैं, कौन सी कब बंद की गई वगैरह वगैरह, ठीक है। Now name, age, sex, address of the patient, ठीक है ना। Name, age, sex and address of the patient must be written on the prescription, ये जरूर होना चाहिए। नाम से हेल्प होती है फार्मासिस्ट को to identify the correct patient. बुलाएगा ना, अच्छा हाँ मान लो भीड़ है तो पर्चा ले लिया उसने, पर्चा तैयार कर दिया, फिर वो नाम लेके बुलाएगा, ठीक है, कि करण सिंह का पर्चा आ गया, करण सिंह आ जाए, तो आइडेंटिफाई, पेशेंट को आइडेंटिफाई करने में हेल्प होती है। Avoiding any chance of giving the medicine to a person other than the one it is dispensed for, और यहां से एरर होने की संभावना घट जाती है कि पता चला नाम ही नहीं है तो इसकी दवा उसको दी जा रही है, उसकी दवा इसको दी जा, दी जा, दी जाएगी तो गलती हो जाएगी। Patient's full name must be written instead of nick name और सरनेम। पेशेंट का पूरा नाम लिखा होना चाहिए। निक नेम तो कईयों के एक सारे होते हैं ना, है ना, जैसे कि सोनू, बहुतों के नाम सोनू है, प्रॉपर नेम भी कईयों के एक सारे होते हैं, तो साथ में इसलिए कई बार फादर नेम भी लिखा जाता है, ठीक है। Age of the patient become important in the case of paediatric. Age क्यों चाहिए हमें? अगर बच्चा है तो उसके हिसाब से दवाइयां एडजस्ट करी जाती हैं, या जेरियाट्रिक अगर ब-, कोई बहुत बूढ़ा है तो भी दवाइयां हमें हिसाब से देनी होती हैं, ठीक है। Because the dose of drug in such cases, drug की जो डोज होती है पेडियाट्रिक के केस में और जेरियाट्रिक बूढ़ों के केस में एडजस्ट करनी पड़ती है। जितनी एक यंग को यानी कि हमको और आपको जो डोज दी जाती है वो डोज बच्चों को और बूढ़ों को नहीं दी जाती है। In such cases varies due to differences in the ability to metabolize the drug, क्योंकि भाई बच्चा है या बूढ़ा है उनकी मेटाबॉलाइजिंग पावर, ठीक है ना, अब मेटाबॉलिज्म के बारे में हम लोग अच्छे से जानते हैं अच्छे से, तो मेटाबॉलाइजिंग पावर उनकी कम होती है या डिफरेंट होती है, इसकी वजह से डोज एडजस्ट करनी पड़ती है। Hence dose of the drug are calculated based on the age factor in such cases. तो अब एज होगी तो एज फैक्टर के हिसाब से डोज का कैलकुलेट किया जाता है। बात समझ में आ रही है? इन सम केसेस, अच्छा तुम लोग कह रहे हो सर हमने तो कभी नहीं देखा डॉक्टर को कैलकुलेट करते हुए। बेटा वो डॉक्टर है, उसे एक्सपीरियंस है, वो एज, एज के हिसाब से डोज के दिमाग में सेट हो जाती है कि हाँ ये एज है तो इसके हिसाब से ये इसका क्या रहेगा, वो रहने वाला है। हाँ कई बार अगर एज मान लो मेरी एज का है लेकिन कोई बहुत ज्यादा अंडर वेट है, फिर उसे प्रॉपर कैलकुलेट करते हुए आप लोग देख सकते हो, कई बार हो जाता है ऐसा, ठीक है। In some cases weight and height of the patient are also required. कुछ केसेस में मान लो कोई बहुत मोटा है, कोई बहुत पतला है एज के हिसाब से, तो फिर हमको एज और उसकी हाइट की और वेट की जरूरत पड़ेगी। सेक्स, जेंडर है ना, मेल है कि फीमेल है, patient also play a major role in prescription because dose drug may also vary based on sex and gender. हम सब लोगों ने फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में पढ़ा हुआ है, फार्माकोलॉजी में भी पढ़ा हुआ है, क्या पढ़ा हुआ है पहले चैप्टर में कि ड्रग एब्जॉर्प्शन, मेटाबॉलिक पावर, ये सब एज का फर्क पड़ता है इन सब के ऊपर।
सेक्स का फर्क पड़ता है, मेल है कि फीमेल है, ठीक है ना। तो इसीलिए मेल फीमेल का जरूरी होता है ऑफ द पेशेंट। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर साक्षात जा रहे हैं हम तो, तो डॉक्टर देख लेगा ना हम लोग लड़का है कि लड़की है, बट बेटा मेंशन रहता है, क्योंकि जब मान लो पर्चा कई बार जाता है और पेशेंट नहीं होता तो पर्चे पे तो मेंशन रहेगा ना कि अच्छा मेल के लिए है कि फीमेल के लिए है। कई बार पर्चा ही केवल जाता आगे पास होता रहता है, ठीक है। Patient as their abilities to metabolize response towards a drug may vary in many cases. बात समझ में आ रही है ना, हर एक चीज की इंपॉर्टेंस है prescription में, ऐसे ही नहीं लिख रहे हैं। Okay, address of the patient is generally recorded to contact the person at later stages और to deliver the medication personally. कई बार क्या होता है एड्रेस नोट हो जाता है, ठीक है भैया चले जाओ हम दवाइयाँ पहुंचा देंगे, ऐसा भी होता है कई जगहों पर, ठीक है। ओके, तो बात समझ में आ गई। तो बेटा देखो यहाँ पर ए, अब देखने में तो बहुत छोटा सा पॉइंट था ये, लेकिन चीजों को रीजन के साथ यहाँ मेंशन किया हुआ कि क्यों ये सब चीजें लिखी गई हैं। अब आता है सुपरस्क्रिप्शन, जहां पे हम लोग क्या लिखते हैं, सिंबल आर एक्स। एक्चुअली क्या था पहले, इन द एंशिएंट टाइम्स, ये भी हम पढ़ चुके हैं कहीं ना कहीं, it is considered as the prayer to Jupiter, god माना जाता था, ठीक है, the god of the healing. Jupiter को हम लोग ये मानते थे कि वो हमको ठीक करता है, तो हम लोग आर एक्स लिखते थे, यानी कि प्रे होती थी for the fast recovery of the patient पहले old times, but now nowadays it is used as the abbreviation for the Latin term take thou, which means you take. ये वन मार्क्स क्वेश्चन बेटा आपका आ सकता है, ठीक है ना, मार्क कर लेंगे कि आर एक्स का फुल फॉर्म बताइए, ठीक है, क्लियर है बातें। आगे आते हैं, इंस्क्रिप्शन की बात करें, this is considered as the main part of the prescription order. ये मेन पार्ट है क्योंकि यहां दवाइयां लिखी जाएंगी। अब सुपरस्क्रिप्शन हो गया, इट कंटेन मेन चीज क्या होता है इसके अंदर, name and quantities of the prescribed ingredient. जैसे कि मैंने पीछे दिखाया था तुम लोगों को कि यहां पर क्या है, पैरासीटामोल 500 mg, कौन सा सॉल्ट और कितना mg का देना है, ठीक है। Name and quantities of the prescribed ingredient, उसकी कितनी क्वांटिटी देनी है, ठीक है ना। तो the name of each ingredient is written on a separate along with its quantity. Paracetamol, phenylephrine अलग अलग लिखेंगे, पैरासीटामोल लिख दिया पीसीएम, फिर लिख दिया आइबुप्रोफेन, जो अलग अलग लिखेंगे कितने कितने एमजी देनी है सब लिखेंगे। फिर वो बात की बात है कि कितनी कितनी गोलियां देनी है, वो एक बात की बात है। कौन कौन से सॉल्ट देने हैं वो लिखे। यहाँ पे हम लोगों ने एक तरह से क्या लिख रहे हैं, यहाँ पर इंस्क्रिप्शन में हम लोग एक तरह से क्या लिख रहे हैं, सॉल्ट विद एमजी, कितने एमजी का सॉल्ट हमें देना है। Okay, the complex prescription containing several ingredients. जब कॉम्प्लेक्स मतलब जिसके अंदर बहुत सारे सॉल्ट होते हैं तो उसे कॉम्प्लेक्स बोल दिया जाता है। The inscription can be divided into following part. इसको हम तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, बेस, एडजुवेंट और व्हीकल। बेस का मतलब active medicament of the therapeutic action, जो मेन इंग्रेडिएंट, जो मेन वो होता है मेडिकामेंट होता है। Adjuvant substances added to increase the action of medicament, its palatability. ठीक है, कई बार हम लोग क्या करते हैं कि कुछ और चीजें भी ऐड कर देते हैं। एक तो मेन दवाई होती है हमारी, जैसे कि मेन एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है। दूसरा आजकल क्या होता है, हम लोग क्या देखते हैं, साथ में मल्टीविटामिन दे दिया, या साथ में क्या गैस वाली गोली दे रहे हैं हम लोग, ठीक है। Now vehicle, substance use to dissolve medicament, increase volume और प्रिपरेशन। ये उस केस की बात हो रही है अगर आपको एक्सटेम्पोरेनियस प्रिपरेशन करनी पड़ रही है तो उस केस में हमें व्हीकल की भी जरूरत पड़ेगी। या यूँ समझ ले कि मान लो सिरप है, उसके बाद पानी देना पड़ेगा, है ना, जिससे कि उस पाउडर वाले सिरप को पानी में घोल के पिया जा सके। तो हम लोग इस इंस्क्रिप्शन को फर्दर डिवाइड कर सकते हैं तीन पार्ट के अंदर। क्लियर है बातें? Okay, now subscription. This part of the prescription contain direction of the prescriber to the pharmacist regarding the type and compounding of doses. Type and compounding of doses, कितनी डोज किस किस समय कितनी कितनी लेनी है, along with number of doses to be dispensed, और कितनी डोज देनी है। पैरासीटामोल 500 एमजी की 10 गोलियाँ देनी है, ठीक है। ये सारी बातें फार्मासिस्ट के लिए लिखी जाती हैं। This is important because dose of drug also depend on the type of dosage form, है ना। डोज किस पे डिपेंड करती है, ये क्यों जरूरी है? मान लो टैबलेट है तो डोजेस फॉर्म के ऊपर डोज डिपेंड करेगी, एक टैबलेट खानी है कि दो टैबलेट खानी है। सिरप है तो लिक्विड 5 एम एल कितना एम एल खा लेना है। तो डोजेस फॉर्म पर क्या डिपेंड करता है हमारा, uh, because dose of drug also depend on the dosage form. तो कितनी डोज दी जाएगी किसी को उस पर फर्क चीजें पर डिपेंड करेगा। 500 एमजी की टैबलेट आती है तो एक टैबलेट दे दी जाएगी, 250 एमजी की टैबलेट है, 500 एमजी की मार्केट में नहीं है तो दो टैबलेट खाने के लिए बोलेगा। तो डोजेस किस हिसाब से रहेंगी वो डिपेंड करता है डोजेस फॉर्म पर। क्लियर है? नाउ सिग्नेचुरा। सिग्नेचुरा क्या है? This part of prescription contain the direction to patient, याद रखेंगे, ठीक है, regarding the administration of the drug, कि आपको किस किस समय पर कितनी कितनी दवाइयाँ लेनी है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? ये और ये आप लोगों को कंफ्यूज कर सकता है बेटा। यहाँ पर एक तरह से बात बोली गई है फार्मासिस्ट के लिए, ठीक है, और ये बात बोली जा रही है पेशेंट के लिए। थोड़े मैचिंग, मैचिंग है कि हाँ भाई तुमको दो दो गोलियाँ सुबह शाम खानी है। ये फार्मासिस्ट के लिए बोला जा रहा है कि 500 एमजी के पैरासीटामोल को दो दो एमजी 10 गोलियाँ कर लेना और सुबह शाम के लिए बता देना। ये उसको दिशा निर्देश दिए जा रहे हैं। It is generally represented as sig on the prescription. बेटा 1 मार्क्स क्वेश्चन मार्क कर लेंगे इसे, ठीक है। ये जनरली रिप्रेजेंट किया जाता है सिग्नेचर, सिग के तौर पे prescription के ऊपर। The instruction में include the quantity to be taken. यहां पर क्या क्या इंस्ट्रक्शन होंगे, कितनी क्वांटिटी लेनी है, किस फ्रीक्वेंसी में लेनी है, कितनी बार, मतलब फ्रीक्वेंसी मतलब दिन में कितनी बार, मोड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या रहेगा, ओरल रहेगा, पेरेंटल रहेगा। The special instruction such as dilation direction, ठीक है ना, कुछ और स्पेशल इंस्ट्रक्शन हो सकती है जैसे कि डायलेशन के लिए बोल दिया जाएगा। तो ध्यान रखेंगे इस चीज को कि सिग्नेचर में क्या है, इंस्ट्रक्शन फॉर पेशेंट है, ठीक है। अब आता है renewal instruction. In this part the prescriber whether the prescription can be renewed और नॉट, ठीक है। In this part the prescriber Whether the prescription can be renew, मतलब वो मेंशन रहता है कि ये prescription रिन्यू होगा कि नहीं होगा, ठीक है। It also should include the specification like how many times it can be renewed, ये कितनी बार रिन्यू कर सकते हैं। मान लो आपको दवा दी गई है सात दिन बाद, फिर आप दोबारा आएंगे, ठीक है ना, अच्छा रिन्यू होना, फिर सात दिन की गोली फिर दे दी जाएगी, तो रिन्यूअल चल रहा है, हर सात सात दिन बाद आपको टैबलेट दी जाएगी। तो उसमें लिख देगा कि सात सात दिन की डोज देनी है, और क्योंकि सात दिन का मतलब क्या होगा, यहाँ पे देखा जाएगा कि सात दिन बाद पेशेंट आया कि नहीं आया, पता चला पेशेंट आया आठवें दिन, तो बोला जाएगा भैया तुम्हें तो सातवें दिन आना चाहिए था, आपका तो डो-, डोज टूट गया। तो डॉक्टर चेक करता है कि गोलियां तो लगातार खा रहा है कि नहीं खा रहा है, तो सात दिन बाद आके फिर सात दिन गोली लेके जाना, फिर सात दिन के बाद फिर सात दिन गोली लेके जाना, तीन बार रिफिलिंग होगी आपकी, ठीक है ना, इस टाइप से रिफिलिंग का रहता है। It is utmost importance in case of narcotic other habit forming drugs. और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस क्यों है ये, मान लो कोई हैबिट फॉर्मिंग ड्रग्स है, है ना, नार्कोटिक वगैरह, तो एक साथ नहीं देनी है, पता चला एक एक गोली करके देनी है, तीन तीन दिन में बुला रहा है, सात सात दिन में बुला रहा है, क्योंकि एक साथ दे दी और किसी ने खा ली वो तो दिक्कत आ जाएगी, ओके, या उसका मिसयूज हो सकता है। लास्ट में होता है signature, address, registration number of the prescriber. तो है ना, the signature and registration number of prescriber turns the prescription into legal and authenticate order to the pharmacist. अगर ये पार्ट नहीं होगा तो फार्मासिस्ट कहेगा भैया पर्चा ये तुम्हारा नकली लग रहा है मेरे को, ठीक है ना। तो, अ, प्रिस्क्राइबर का रजिस्ट्रेशन नंबर और सिग्नेचर होना चाहिए। This helps in preventing the use of spurious drug. इससे क्या है, जो बेकार है, खराब दवाइयां होती हैं या नारकोटिक्स होते हैं, उनका मिसयूज बच जाता है। Registration number is of utmost importance in prescription containing the narcotic drug. अगर नारकोटिक ड्रग आपको प्रिस्क्राइब करना है तो बिना रजिस्ट्रेशन नंबर के आप प्रिस्क्राइब नहीं करेंगे। किस डॉक्टर ने लिखी है उसका रजिस्ट्रेशन नंबर पक्का मेंशन किया जाता है। बात समझ में आ गई, ठीक है। अब उसके बाद कुछ टर्म्स हैं जो तुम लोगों को पता होना चाहिए एज अ फार्मासिस्ट। जैसे मैंने कहा कि ये चैप्टर कहीं ना कहीं आपको हंड्रेड परसेंट अच्छे से आना चाहिए, prescription वाला चैप्टर है, तो उसमें क्या रहेगा, अगर डॉक्टर बोलेगा टी स्पून फुल का मतलब शायद बहुत लोगों को पता भी नहीं होगा। वन टी स्पून फुल का मतलब पांच एम एल, डेजर्ट स्पून फुल का मतलब आठ एम एल, टेबल स्पून का मतलब पंद्रह एम एल, ठीक है। टी स्पून का मतलब आपको पांच एम एल दवा लेनी है, है ना, और टेबल स्पून का मतलब पंद्रह एम एल दवा वो लेनी है आपको। वाइन ग्लास फुल मतलब साठ एम एल दवा लेनी है आपको। टी कप फुल मतलब एक सौ बीस एम एल दवा लेनी है आपको। टम्बलर फुल मतलब दो सौ चालीस एम एल दवा लेनी है आपको, ठीक है। अलग अलग कंडीशंस होती हैं। ओडी का मतलब पता है once in a day, BD का मतलब twice in a day, TD का मतलब थ्राइस इन अ डे और क्यूडी का मतलब four times in a day. तो ये कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी है जो इस्तेमाल होती है prescription में। डॉक्टर लिख देगा इस तरीके से, भैया पीसीएम खाओ ओडी या पीसीएम खाओ बीडी, तो पता होना चाहिए बीडी का मतलब दिन में दो बार, ओडी का मतलब दिन में एक बार। ये देखना, ये चीज लिखी हुई मिलेगी ज्यादातर। क्लियर है, समझ में आ रही है बातें, मजा आ रहा है? मजा आ रहा होगा क्योंकि है ना ये तो रोज वाली चीजें हम लोग पढ़ रहे हैं।
Okay, legality of prescription. Legality से मतलब क्या है कि आखिरकार एक prescription को लीगल कब माना जाएगा? लीगल मतलब कानूनी तौर पर लीगल नहीं, एक फार्मासिस्ट उसको कैसे मान ले कि हाँ ये लीगल है, ये डॉक्टर के द्वारा ही लिखा गया है, उसकी लीगैलिटी है ना। जब लीगल होगा तभी तो दवाइयां देगा, अगर वो पर्चा ही लीगल नहीं होगा तो उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं कि कब उस पर्चे को लीगल माने फार्मासिस्ट और दवाइयां दे दे। तो जब वो स्कैन करता है, मतलब फार्मासिस्ट को पता होना चाहिए कि अरे यार ये पर्चा ये लीगल तो लग नहीं रहा, भैया ले जाओ, हम इस पर्चे में दवाइयां नहीं देंगे, ठीक है। तो लीगैलिटी का मतलब क्या है? तो रिटर्न और प्रिंटेड लेजिबली, लेजिबल मतलब अच्छा अच्छा, इन इनडेलिबल इंक, इनडेलिबल मतलब जो मिटे नहीं, ना पानी से ना किसी इरेजर से, ऐसी इंक से लिखा हुआ होना चाहिए या प्रिंट हुआ होना चाहिए जो पानी से भी ना मिटे। आजकल टाइप फॉर्म में आ रहा है, है ना। पेशेंट्स नेम एंड एड्रेस होना चाहिए prescription के ऊपर, पेशेंट्स की डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए prescription के ऊपर, क्लिनिशियन नेम, क्लिनिशियन का नाम, address, DEA number, drug enforcement administration number, ठीक है। ज्यादातर नारकोटिक्स के जब जो लोग, अ, जैसे होते हैं ना माइंड एंड का जो डॉक्टर होते हैं वो नारकोटिक्स का भी सप्लाई करते हैं, तो उनका एक डीईए नंबर भी होता है। कौन सा नंबर होता है? डीईए नंबर होता है, ठीक है। ओके, इसको साइलेंट कर देते हैं। ओके, आगे आते हैं। ड्रग का नाम होना चाहिए, ड्रग की स्ट्रेंथ होनी चाहिए, डोज की फॉर्म होनी चाहिए कि वो क्या है, सिरप है, टैबलेट है, क्वांटिटी प्रिस्क्राइब, कितनी क्वांटिटी प्रिस्क्राइब है, डायरेक्शन फॉर यूज, किस तरह यूज करनी है, नंबर ऑफ रिफिल्स, कितने refill, signature of the prescriber. जब ये सब चीजें होंगी तो ही एक prescription लीगल माना जाएगा। ये तुम्हारा क्वेश्चन 3 नंबर का बड़ा हलवा है, ठीक है। अब आते हैं कुछ एक बात और इसके बारे में, the legal limit on the number of refills. ये क्वेश्चन आ सकता है और पता होना चाहिए। मैंने कहा ना एज ए फार्मासिस्ट ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि आप रिफिल कितनी कर सकते हैं। तो कह रहा है लीगल लिमिट जो रिफिल की है, कितनी बार दो दवाइयां रिपीट किसी को दे सकते हैं, एंड द नंबर डिस्पेंस्ड, ठीक है, that a prescription may have, ठीक है, कितने होने चाहिए उसकी एक legal limit, there are legal limit है, कितनी बार आप रिफिल करेंगे, कैसे, फॉर शेड्यूल 3 से लेके 5, शेड्यूल 3 से लेके शेड्यूल 5 तक के जो ड्रग्स हैं, the maximum refill are 5। Schedule पता है ना? ओके, पता है ना शेड्यूल, भूल गए, ठीक है, <laughs> नहीं पता तो पढ़ लेना बेटा। शेड्यूल जो है ना, अलग अलग शेड्यूल में ड्रग्स को कैटेगराइज किया गया, शेड्यूल एक्स, शेड्यूल, तो यहाँ पे शेड्यूल 3 से लेकर 5 तक की जो ड्रग्स हैं उनकी मैक्सिमम रिफिल 5 है, and the limit on quantity is 90 पर एलोकेशन, मतलब 90 टैबलेट आप हर एक रिफिल में दे सकते हैं और 5 बार रिफिल कर सकते हैं। Schedule 2 drugs have 0 refills and the maximum quantity dispense 30 days, ठीक है। अभी तुम्हारा होमवर्क है, जरा चेक करके बताना शेड्यूल 2 में कौन सी ड्रग्स आती हैं, जाहिर सी बात है कौन सी आएंगी, कमेंट करके बताओ फटाफट, ठीक है ना। शेड्यूल 3 से लेकर 5 तक में कौन से ड्रग्स हैं हमारे पास, ठीक है। तो शेड्यूल 2 के 0 रिफिल है, आप रिफिल नहीं करेंगे, आप डॉक्टर को दिखाइए प्रॉपर करके, डॉक्टर जांचेगा परखेगा फिर दोबारा कुछ लिखेगा। और मैक्सिमम क्वांटिटी डिस्पेंस 30 दिनों के लिए, ठीक है ना, यानी कि केवल आप 30 डेज के लिए ही दे सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं देंगे। अब बात आती है, ये तो हमने क्या पढ़ लिया, ओके, ligality ofprescription पढ़ ली। हमारे पास अब बात आती है, ऊपर हमने prescription के पार्ट्स पढ़ लिए, पार्ट्स पढ़े और क्या वो prescription लीगल है कि नहीं है वो देख लिया हमने, ठीक है। Prescription handling very important. Handling का मतलब जब पर्चा आपके पास आ गया, अब आप क्या करेंगे, कैसे उसे हैंडल करेंगे, ठीक है। क्या इतना खतरनाक है prescription को हैंडल करना? तो बेटा यस, फार्मासिस्ट ही उसको अच्छे से हैंडल कर सकते हैं क्योंकि उसका पूरा प्रॉपर तरीका होता है, ठीक है। देखो क्या होगा, सबसे पहले तो आप रिसीव करेंगे, फिर उसे रीड करते हैं, चेक करते हैं, बहुत छोटा लग रहा है बट इसके अंदर लंबी प्रोसेस है। फिर कलेक्ट करेंगे और वेट करेंगे मटेरियल वगैरह को, अगर कोई एक्सटेम्पोरेनियस, अ, डिस्पेंसिंग है, और फाइनली कंपाउंड करेंगे। बट ये चार बातें जो हमने यहाँ बड़े आराम से पढ़ ली हैं, इसके अंदर बहुत सारी बातें होती हैं, आओ बारी बारी से समझते हैं। तो रिसीविंग का मतलब क्या है? The prescription should be received by the pharmacist himself. Prescription को खुद फार्मासिस्ट रिसीव करेगा। वाइल रिसीविंग, रिसीव करते समय he should not change any facial expression because it may cause a impression on the patient that he is surprised और confused after seeing the prescription. ये तो अनुभव होगा बेटा, रियल एक्सप्रेस, रियल एक्सपीरियंस हो जाएगा यहाँ पर आज। तुमने किसी को पर्चा दिया और वो देख रहा है अरे यार ये क्या पर्चा, मतलब उसने चेहरा बना दिया, तो उसको पेशेंट को क्या लगेगा, यार इसको तो पर्चा समझ में नहीं आ रहा है। <laughs> पेशेंट का भरोसा उठ जाएगा उसके ऊपर से कहीं ये मेरे को गलत दवा तो निकाल के नहीं दे देगा। बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। तो यही सब बातें बेटा होती हैं, ठीक है ना। तो ये बात समझो, आपको कहीं भी जब पर्चा आएगा, भले दवाई आपको समझ में एक बार को ना आए, चेहरे का एक्सप्रेशन नहीं ब-, बिगाड़ना है, ठीक है। ये पहली चीज हो गई। रिसीविंग में बात समझ में आई? तो रिसीविंग आसान काम नहीं होती है, रिसीविंग भी एक टफ गेम है, ठीक है ना। Okay, now reading and checking. Reading और चेकिंग का मतलब क्या है? On receiving the prescription the pharmacist should check the prescription whether it is written in a proper format. वो चेक करेगा, ऐसा तो नहीं डॉक्टर फर्जी तो नहीं है कहीं, प्रॉपर फॉर्मेट में है, डॉक्टर का होगा तो प्रॉपर फॉर्मेट में होगा। The prescription should always be screened behind the counter. Prescription को काउंटर के पीछे ले जाकर के, मतलब क्या है, यहाँ देख लिया ठीक है, फिर जगह होती है वहाँ पर, वहाँ ले जाकर के आप पर्चे को अच्छे से स्क्रीन करेंगे, देखेंगे, ठीक है। Any doubt in case of prescription ingredients और ड्रग, अगर उस जो प्रिस्क्रि-, आ, prescription आ रखा है उसमें जो इंग्रेडिएंट्स हैं और जो ड्रग्स लिखी हुई हैं, and the direction he should Discuss with another senior pharmacist. अगर उसकी इंग्रेडिएंट्स या ड्रग्स को लेकर के और डायरेक्शंस को लेकर के कुछ प्रॉब्लम है तो वो अपने सीनियर फार्मासिस्ट से डिस्कस कर लेगा या फिजिशियन से, but not with the patient. और पेशेंट से निकले कहेगा हाँ भैया ये डॉक्टर ने कैसे लिखा, ऐसा नहीं बोलेगा वो, ठीक है। वो अपने सीनियर फार्मासिस्ट से या डायरेक्ट, अ, जो फिजिशियन है जिसका पर्चा है उससे डायरेक्ट कंसल्ट करते हैं। What to check in prescription, prescription में आखिरकार चेक क्या करना है। एरर इन डोज, डोज में कोई एरर तो नहीं है, आप फार्मासिस्ट हैं, हो सकता है डोज में कोई एरर दे रखी हो। रॉन्ग ड्रग और डोजेस फॉर्म, ऐसा तो नहीं कोई चीज टैबलेट फॉर्म में मौजूद है उसमें सिरप लिख दिया हो। कॉन्ट्रा इंडिकेटेड ड्रग्स, अब आपको तो पता है डॉक्टर ने दो दवाइयाँ लिख दी है ना, ये दोनों दवाइयाँ आपस में कैसी हैं, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है। मान लो दवाई ए और दवाई बी आपस में कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, आपने देख लिया कि यार ये दोनों दवाई तो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, दिक्कत हो सकती है, आप फटाक से कॉल कर देंगे। सिनर्जिस्टिक एंड एंटागोनिस्टिक ड्रग्स, ये भी हम लोग पढ़ चुके हैं। सिनर्जिस्टिक ड्रग क्या होती हैं, जो एक दूसरे को सपोर्ट करती है, एंटागोनिस्टिक जो एक दूसरे के इफेक्ट को खराब कर देंगी। और ड्रग इंटरेक्शन, ड्रग का इंटरेक्शन तो नहीं है कुछ खाने पीने से लेकर के या किसी और चीज को लेकर के, ये सारी चीजें आप क्या करेंगे, चेक करते हैं prescription में। रीडिंग हो गया, चेकिंग हो गया। Now collecting and weighing the material before compounding the prescription. अच्छा, कलेक्टिंग और वेइंग, वेइंग करने की जरूरत कब पड़ेगी, जब आप एक्सटेम्पोरेनियस प्रिपरेशन करेंगे। एक्सटेम्पोरेनियस मतलब समझते हो ना, आप खुद मोटर पेशेंट में लेकर के उसको पीस पीस के कुछ बनाएँगे तो। अदरवाइज आजकल रेडीमेड फॉर्मेट में आ रहा है तो वहां के लिए केवल क्या होगा, कलेक्टिंग वर्ड आ जाएगा केवल, कि आप जाकर के टैबलेट या सिरप कलेक्ट करके इकट्ठा कर रहे हैं, ठीक है। और वेइंग कब करेंगे बता दिया मैंने। Before compounding the prescription, prescription को कंपाउंड करने से पहले all material required for it are collected on the left side of the balance. जो जो मटेरियल है उसको ला करके लेफ्ट साइड बैलेंस के लेफ्ट साइड में लाके रख लेना है। After weighing each material should be shifted on the right side of the balance. उसको वे करने के बाद बैलेंस के राइट साइड में शिफ्ट कर देना है। Note, while compounding label of the stock bottle should be read at least 3 times to avoid any error. Compounding से पहले जो बोतल आप उठा के लेके आए हैं उसको आप कम से कम कितनी बार रीड करेंगे, 3 बार रीड करेंगे। कब कब? When taken from the shelf, जब आप शेल्फ से उठाएँगे कि हाँ यही दवा है। When the content are removed for weighing, फिर जब आप वेट करने के लिए उसमें से क्या निकाला आपने, खोला ढक्कन और पाउडर या जो भी कुछ है उसको वेट करने के लिए निकाला, फिर पढ़ा आपने, अच्छा यही चीज है। तीसरा, when the container return back, फिर आप वापस जब रखने जा रहे हैं तब एक बार फिर पढ़ेंगे कि यही चीज तो है। ये क्रॉस चेक होता है बेटा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो ये वेइंग वाला पार्ट है, कलेक्टिंग तो सिंपल हो गया, आप टैबलेट कलेक्ट कर लिया। बाकी जो बातें यहाँ लिखी हुई हैं वेइंग वाली लिखी हुई है, मतलब कि जब आप एक्सटेम्पोरेनियस प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए बातें लिखी हुई हैं। Now हमारा सब कुछ हो गया यहाँ पे, वेइंग वगैरह सब कुछ हो गया, चेकिंग भी होगी, compounding, labelling and packaging. Compounding should be carried out in neat place, साफ सुथरी जगह पे कंपाउंड करेंगे आप। All the equipment required are clean and dried thoroughly, जितने भी इक्विपमेंट वहां पे इस्तेमाल होने वाले हैं कंपाउंडिंग के लिए सारे साफ सुथरे और क्लीन होने चाहिए। Only one prescription should be compounded at a time, एक टाइम पर एक ही prescription को आप कंपाउंड करेंगे, एक साथ दो तीन prescription को नहीं उठाएंगे। The compounded material should be filled in suitable container based on quantity and use, उसको फिर हम प्रॉपर कंटेनर में फिल कर देंगे। The size of label should be proportional to the size of container, label का साइज ऐसा होना चाहिए कि कंटेनर पे आ जाए, बड़ा या छोटा नहीं होना चाहिए। Label should contain the required suggestion directions of to the patient, label के ऊपर जो जो सजेशन है वो होने चाहिए, क्या क्या निर्देश दिए जाने हैं पेशेंट को, वो सारी चीजें एक लेबल के ऊपर होनी चाहिए। क्लियर है? तो हमारे पास ये बात समझ में आ गई, ठीक है ना। तो हम लोगों ने क्या देख लिया, prescription handling, कि कैसे इसको हैंडल किया जाएगा। रिसीव किया, रीड किया, कलेक्ट किया, कंपाउंड कर दिया, फाइनली कंपाउंडिंग होगी, पैकेज हो गया, पैकेजिंग हो गई। बात समझ में आ गई। अभी पैकेज हुई है, अभी आगे एक और स्टेप होगा, पेशेंट को भी तो देना है अभी, ठीक है। तो रीडिंग, चेकिंग, ये सब चीजें हो गई। अब labelling for dispense, uh, dispense medication, हमने जो लेबल लगाया है उसके ऊपर, यानी कि यहाँ पर कहीं ना कहीं बात किसकी हो रही है, एक्सटेम्पोरेनियस, या यूं कह लो कि बड़ी-बड़ी शीशियां हैं जिसमें टैबलेट आती हैं ना, आज पहले आती थी खुली टैबलेट्स आती थी, उसकी भी पुड़िया बना के डॉक्टर देता था, या टैबलेट को डिब्बी में अलग से बड़ी टैब-, बड़ी डिब्बी में से टैबलेट निकाल के छोटी डिब्बी में करके देता था, ठीक है। उसको दिमाग में रखना उस बात को। लेबलिंग का खास ध्यान रखा जाएगा। लेबल का जब हम बात कर रहे हैं, labels for dispense medication are important for communicating medicine related information. Label क्यों जरूरी है? क्योंकि हम ये बहुत जरूरी है क्योंकि communicating medicine related information, label for dispense medicine, dispense medicine जो मेडिसिन डिस्पेंस कर रहे हैं उसके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि मेडिसिन के रिगार्डिंग में जो कम्युनिकेशन है, जो बातें हम बोलना चाहते हैं, वो सारी इंफॉर्मेशन लेबल के ऊपर रहती है कंज्यूमर के लिए और सुनिश्चित करती है इफेक्टिव मेडिसिन यूज। सारी इंफॉर्मेशन है तो हम ये मान के चलते हैं कि जो उसको यूज करेगा वो उसको पढ़ेगा और उसी हिसाब से चीजों को, मेडिसिन को लेगा। The dispense medicine label must include the essential information. जो मेडिसिन डिस्पेंस कर रहे हैं उस लेवल के ऊपर जरूर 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 सारी इसेंशियल इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, ठीक है। Information the consumer need to take their medicine safely and effectively, जिससे कि जो कंज्यूमर है मेडिसिन को इफेक्टिवली और सेफली ले सके। अब टाइप्स ऑफ डिस्पेंसिंग लेवल, तीन टाइप की बात होती है, तीन टाइप के लेवल होते हैं, मेन लेवल, एंसिलरी लेवल और पिक्टोग्राम। पिक्टोग्राम एक तरह का देखते हैं अभी पिक्चर्स होते हैं। तो लेबल के तीन तरीके होते हैं। मेन लेबल, मेन लेवल बेटा क्या होता है, जब हम एक्सटेम्पोरेनियस प्रिपरेशन करते हैं तो एक लेबल निकल के आता है, उस पर कंप्यूटराइज होता है, ठीक है, नाम वगैरह सब कुछ रहता है, ठीक है, हाथ से भी लिख देते हैं हम लोग कई बार तो छोटा सा बन जाता है, ठीक है। और जो प्रॉपर मेडिसिन आती हैं, रेडीमेड आती हैं, उसके ऊपर तो लेबल रहता ही है, ठीक है। Main label indicate brand name और brand logo of the company that, uh, that sources and sales drug, ठीक है ना। जो ड्रग को सोर्स करती है और बेचती है उसका ब्रांड नेम और लोगो रहता है अगर रेडीमेड दवाइयाँ हैं। Brand label play a big role, big role customer as because customer only know the brand name and they buy the brand. Brand label play a big role because, because customer only know the, ये लाइन से हटा देंगे, ब्रांड नेम को पता है ना, कस्टमर को केवल ब्रांड पता होता है कि हमें इस ब्रांड की दवा खानी है, उसका नाम याद हो जाता है। अब brand label is associated with the product quality, stability and feel good factor. जब उसको पता होता है अच्छा मैंने इस ब्रांड की दवा खाई है तो मैं पक्का ठीक हो जाऊँगा। ये तो बात हो गई उसकी अगर आपकी रेडीमेड दवाइयाँ हैं जो फैक्ट्री से बन के आ रही हैं। अब हम बात कर लें अगर आप क्या कर रहे हो, एक्सटेम्पोरेनियस प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको वहीं pharmacy में ही लेबल तैयार किया जा रहा है, तो देखो उसमें क्या-क्या चीजें रहती हैं, ठीक है। आरएस लिखा रहेगा, होम टाउन pharmacy, किस pharmacy है उस pharmacy का नाम रहता है, वो नंबर रहेगा, number used by pharmacy to identify this drug for your refill, ठीक है ना, ये नंबर रख क्यों रहता है, नेक्स्ट टाइम जब आप आएँगे तो इस नंबर से कंप्यूटर पर खट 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 करके निकाल लेगा। Person who gets this drug, उसका नाम रहता है, ठीक है। Instruction about how often and when to take drug, instruction रहते हैं, take one capsule by mouth 3 times daily for 10 days until all taken, जब तक कि सारी लेना लो, ठीक है ना। फिर क्या है वहां पे, name of the drug and strength of the drug, amoxicillin 500 mg की कैप्सूल है ये। टोटल नंबर ऑफ पिल्स 30 क्वांटिटी, इनकी नंबर कितनी है 30 है। Number of refills no refill, doctor authorisation required, दोबारा से हम रिफिल नहीं करेंगे, आपको जाके डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा। एक बार कोड होता है, don't use this, uh, this drug past this date, मतलब <coughs> इस डेट के बाद आप उसका इस्तेमाल ना करें। Code use to scan for refill, date किस टाइप प्रिस्क्राइब किया है, pharmacy फोन नंबर होता है, डॉक्टर का नाम होता है। तो इस टाइप का एक prescription कंप्यूटराइज तैयार होता है और वो चिपका दिया जाता है। ये हो गया pharmacy जब लेबल लगाती है, क्लियर है, डॉक्टर है उसकी खुद की pharmacy है और इस तरह की लेबलिंग होती है, ठीक है। और ये क्या है, ये है जब कंपनी मेड आता है। देखो इसमें क्या है, कंपनी मेड में क्या होगा, डॉक्टर का नाम नहीं होगा, पेशेंट का नाम नहीं होगा, बाकी सारी चीजें होंगी। ब्रांड नेम, सॉल्ट, स्ट्रेंथ, ठीक है, फॉर इंट्रावेनस यूज ओनली, कैसे यूज करना है, सिंगल यूज वायल, ठीक है। फिर यहाँ पे स्टोरेज कंडीशन, ठीक है, तमाम चीजें कब तक इस्तेमाल करना है, सारी बातें यहाँ पर स्टोरेज कंडीशन आ गई, ठीक है। तो ये सारी चीजें यहाँ पर क्या रहते हैं, एक्सपायरी और लॉट नंबर यहाँ मेंशन कर रखा है। तो ये हो गया कंपनी वाला फॉर्मेट, ठीक है। और ये हो गया अगर आप किसी pharmacy से दवाई रेट है ना, दवाई उसने बनाई और उसने चिपका लगा दिया, मान लो मैं क्या बता रहा हूं, एक बड़ी बोतल में से दवाइयां निकाली और एक छोटी बोतल में दवाइयां बना करके उसने दी है। तो यहाँ पे लेबल लगाएगा फार्मेसी अपना खुद का, और ये लेबल इस टाइप से होता है, ठीक है ना। तो एनी टाउन यूएसए, ठीक है, जनरली यूएसए में बहुत होता है ये, अमेरिका में, तो उसी का यहाँ पर एक फॉर्मेट ये है मेरे पास। ओके, आगे आते हैं। ये तो हो गया main level. Auxiliary, auxiliary, auxiliary का मतलब ही होता है बेटा सहायक। क्या होता है? सहायक, जैसे हम एंसिलरी लेवल भी कहते हैं। Pharmacy auxiliary label is a label added on to a dispensed medication package by pharmacist in addition to the usual prescription label. Main label के अलावा एक सहायक वो हेल्प करता है। किस बात की हेल्प करेगा, आओ देखते हैं। Auxiliary label are medication label that display various pieces of information. उसके अंदर कई बार कुछ इंफॉर्मेशन होती है, कैसे, लाइक उसके ऊपर खास कोई वार्निंग है तो वो लिखी रहेगी, कोई डाइटरी इंफॉर्मेशन है कि आपको क्या खाना है या क्या नहीं खाना वो लिखा रहेगा, एडमिनिस्ट्रेशन इंस्ट्रक्शन और कॉशनरी डिटेल, कोई चीज की बहुत ज्यादा सावधानी बरतनी है तो वो एक्स्ट्रा लिखा रहता है, ठीक है। Auxiliary label highlight aspects of the medicine that patient need to keep in mind. इसके अंदर स्पेशली वो हाईलाइट, वो बातें लिखी रहती हैं, जो वो पहलू लिखे रहते हैं दवाइयों के बारे में जो पेशेंट को दिमाग में जरूर जरूर रखने हैं, ठीक है ना। ऑक्सिलरी लेबल हाईलाइट करता है वो सारे पहलू, पहलू एस्पेक्ट मतलब पहलू ऑफ द मेडिसिन, मेडिसिन के वो सारे पहलू दैट पेशेंट, जो पेशेंट को जरूरत है दिमाग में रखने के लिए। Auxiliary labels are supplementary to the prescription label. Main label का क्या होता है, सप्लीमेंट्री होता है। They provide extra information for patient to ensure that medicine administration, use and storage are done in the proper way. ये एक तरह का एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन होती है जिससे कि और ज्यादा सुनिश्चित हो जाता है दवाई का स्टोरेज, स्टेबिलिटी और एडमिनिस्ट्रेशन। क्लियर है? अब जैसे कि यहाँ पे कुछ इंफॉर्मेशन दे रखी है, तो auxiliary information can include the route of medication. यहाँ पे आपको रूट दिया जा सकता है कि आपको खानी है, क्या करनी है, कैसे खानी है, व्हाट टू अवॉइड, क्या चीज ना करें, how to take it etcetera, ठीक है। कुछ अगर, आ, खास खास देखें हम लोग तो क्या क्या लिखा हुआ है, जैसे कि एक एक्स्ट्रा लेबल लिख कर देंगे, उसके बाद लिख देंगे डू नॉट च्यू, चबाएं नहीं, निगलें, स्वेलो होल, आपको पूरा निगलना है, ठीक है ना। मे कॉज यूरिन डिस्कलरेशन, है ना, कई बार कुछ गोलियां खाते हैं तो पेशाब का कलर बदल जाता है, तो डर, पेशेंट डर जाता है, तो लिख देता है कि कल यूरिन का कलर बदल सकता है, तो घबराए नहीं। मे कॉज ड्राउजीनेस, नींद सी आ सकती है। टेक विद फूड और मिल्क, कहा जा रहा है कि खाने के साथ लें। Take on an empty stomach, कहा जा रहा है खाली पेट लेना तो उसका अलग से लेबल लगा दिया जाएगा। कीप रेफ्रिजरेटेड, फ्रिज में रखें। Shake well before use, protect from sunlight, for external use only, for the eye, for rectal use only. तो ये एक्स्ट्रा चीज लिख दी जाती है जो हमारा मेन लेवल होता है। तो और इस तरीके से पैकेज नॉट चाइल्ड रेजिस्टेंट, ठीक है ना। फिर लिखा हुआ है चेक पल्स एंड रिकॉर्ड, ठीक है, एज नीड, जब जरूरत है, पॉइजन है, ठीक है, इवनिंग में लेना है, take this medication half hour before meal. तो इस तरह का एक एक्स्ट्रा से लेबल होते हैं वो लगा दिए जाते हैं, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, एंसिलरी लेबल कहते हैं। क्लियर होगी बातें, ठीक है ना। Package not child resistant, package जो है चाइल्ड रेजिस्टेंट नहीं है, बच्चे ने हाथ में उठा लिया तो खुल जाएगा, वो बच्चे के हाथ में आ जाएगा, ठीक है। अब पिक्टोग्राम, पिक्टोग्राम मतलब यही सारे जो इंफॉर्मेशन थी ना यहां पर एक्चुअली एंसिलरी वाली, इसको हम लोग किसकी हेल्प से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एक तरह से पिक्चर की हेल्प से दिखा रहे हैं। किसकी हेल्प से दिखा रहे हैं, पिक्चर की हेल्प से। तो पिक्टोग्राम आर इमेजेस, ये एक तरह की इमेज है representing proper way to take और स्टोर मेडिकेशन, जहां पे प्रॉपर तरीका पिक्चर के थ्रू दर्शाया जाता है कि आपको मेडिकेशन कैसे स्टोर करनी है, कैसे लेनी है, या कोई प्रिकॉशन दिखाना है आपको, और other important information about a medication that a health care provider should provide to his और हर पेशेंट। तो पिक्टोग्राम क्या है, कुछ नहीं है, एंसिलरी लेबल्स का पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन है एक तरह का। तो most pictogram have distinctive red square set on one of its points border, है ना, एक बॉर्डर पे एक कलरिंग सी रहती है रेड कलर की, तो जैसे यहां लिखा हुआ है ये इस तरह का, देख रहे हो, ये दारू और गोली काटा हुआ है, यानी कि आपको may cause drowsiness, alcohol could intensify this effect. इसका मतलब क्या है, आपको चक्कर ऐसा आ सकता है या नींद जैसी आ सकती है, और अल्कोहल के साथ लेंगे तो ये चीज आपकी बढ़ जाएगी। Do not drink alcoholic beverages, इसका मतलब क्या हो गया, आप दारू ना पिए जब भी आपको दवाई खानी है। तो इस तरह के पिक्चर्स रहते हैं, इस टाइप के पिक्चर्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। इस, इस पिक्चर का मतलब क्या, गोली को मुंह से खाना है, ठीक है। रीड द लेबल, इसका मतलब क्या है, एरो बना हुआ कि लेबल को अच्छे से पढ़ें। Take three times a day with meal, एक दो तीन, तीन पिक्चर बना हुआ है खाना, और नीचे क्या बनी हुई है, प्लेटें बनी हुई है चाकू छुरी कांटे के साथ। टेक विद मील, एक ही बना हुआ है, ठीक है। Do not store medicine where children can get it, बच्चा बना हुआ है और क्रॉस किया हुआ है, ठीक है। Do not drink alcohol, alcohol के साथ काटा हुआ है, अल्कोहल के साथ दवाई नहीं लेनी है। टेक इन द मॉर्निंग, उठते हुआ और सूरज उगता हुआ है, यानी कि मॉर्निंग में लेनी है। Do not store near heat और सनलाइट, है ना, ये दिखा रखा है तो काटा हुआ इस टाइप से। पॉइजन, अगर पॉइजनस है तो इस टाइप का सिंबल बना दिया जाएगा। तो पिक्टोग्राम कुछ नहीं है, एक इंस्ट्रक्शन है जिसको हम पिक्चर की हेल्प से दे रहे हैं। तो कई बार पिक्चर को हम थोड़ा सा बड़ा रहता है तो इजीली देख लेते हैं, लिखा हुआ छोटा छोटा होता है कई बार और पिक्चर बड़ी होती है, तो पिक्चर से हम लोग इजीली समझ जाते हैं बातों को।
ठीक है, आओ आगे आते हैं। ब्रीफ इंस्ट्रक्शन ऑन मेडिकेशन यूजेस, वो हो गया। अब मेडिकेशन को जब हम यूज करते हैं तो उसके लिए ब्रीफ इंस्ट्रक्शंस होती हैं छोटी सी, और वो एक डॉक्टर को कायदे में किसको देनी चाहिए, पेशेंट को बतानी चाहिए, या पेशेंट खुद से पूछ सकता है जब डॉक्टर को दिखाने गया है, या जब वो ओटीसी मेडिसिन ले रहा है तब वो फार्मासिस्ट से पूछ सकता है। अब ब्रीफ इंस्ट्रक्शन फॉर मेडिकेशन या प्रिस्क्राइब और ओटीसी, ठीक है ना, is always provided to patient. एक ब्रीफ इंस्ट्रक्शन पक्का दिया जाता है पेशेंट को by the doctor and pharmacist, और patient may ask the following question, और पेशेंट खुद से भी ये पूछ सकता है। क्या क्या रहेगा ये, व्हाट इज डोज, डोज क्या है, कब कब खानी है, time of taking medicine, medicine को लेना कब है, what to do if a dose is missed, अगर कोई डोज मिस हो जाए तब क्या करें, क्या डबल खा लें गोलियाँ, ठीक है, या चलने दे ऐसी। Whether the medicine is not to be taken with और विदाउट फूड, क्या खा, दवाइयों को खाने के साथ लेना कि बिना खाने के लेना है। Whether the medicine is crushed, chewed और सैलोड, क्या मेडिसिन को चबाना है कि निगलना है। For how long the medicine is to be taken, कितने समय तक दवाइयाँ लेनी है। Is there any generic brand of the medicine that could be taken to save money, yes, ये क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं। क्या कोई इसका जेनरिक ब्रांड है जिससे मेरा पैसा बच जाए, सेम मेडिसिन वही इफेक्ट और सस्ती दवाई। What are the possible side effect of medicine, medicine के कोई साइड इफेक्ट हो सकते हैं क्या, डॉक्टर बता सकता है या खुद से पूछ लो। What to do in case of any reaction, कोई रिएक्शन हो जाए तब क्या करना है। Whether the medicine can affect और be affected by other medicine, क्या मेडिसिन अफेक्ट कर सकती है किसी दूसरी मेडिसिन को या अफेक्ट हो सकती है किसी दूसरी मेडिसिन के द्वारा। Are there any long term impact, क्या यहाँ पर कोई long term impact of the medicine का मतलब लंबे समय तक खाएँ अगर जो दवा चल रही है, क्या इसका कोई लॉन्ग टर्म इंपैक्ट पड़ेगा मेरी बॉडी पर। What are the storage condition, किस प्रकार से इसको स्टोर करना है, ये तमाम बातें, यही है brief instruction on medication uses. ठीक है, क्लियर है बातें। तो आई थिंक ये, हाँ, ये पार्ट वन, लेक्चर वन, यानी कि दो पार्ट में से डिवाइड किया हुआ है, थोड़ा सा ज्यादा लेंथ, रिटर्न पार्ट थोड़ा ज्यादा था, तो ये पार्ट हमारा यहाँ पर फिनिश हो जाता है। और हमेशा की तरह आपको करना क्या है, पीडीएफ को डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है, नीचे लिंक दिया हुआ है, और जो बच्चे ऐप से जुड़े हुए हैं वो लोग तो ऐप से डाउनलोड कर लेंगे अपना, ठीक है ना। बाद बाकी मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है, और ये ऐप है, जो बच्चे जुड़ना चाहते हैं इसे जुड़ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज बेटा, पढ़ के समझ में आ गया होगा, लेकिन जो मैं हमेशा बोलता हूं, रिवीजन नहीं तो सिलेक्शन नहीं, यानी कि रिवीजन नहीं तो कुछ नहीं। रिवीजन बहुत ज्यादा मायने रखती है, तो रिवीजन करते रहें और पढ़ते रहें। All the best.